दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा dish tv ka sabse sasta recharge कौन सा है, सबसे सस्ता पैकेज कौन सा है और सबसे सस्ता प्लान कौन सा है। काफ़ी बार मेरे से कमेंट्स के रूप में भी ये सवाल मेरे से पूछा जाता है, तो इसलिए मैंने सोचा क्यों ना इसके ऊपर एक प्रॉपर वीडियो बना देता हूँ जिससे काफ़ी लोगों को मदद मिल जाएगी और उनको ये बार बार क्वेश्चन मेरे को करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए फिर देर ना करते हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनीष, आप देख रहे हैं Decode Manish. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ नीचे दिए गए बेल को प्रेस कर लें, जिससे मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं कि dish tv का सबसे सस्ता पैक कौन सा है, तो यह सबसे सस्ता recharge कौन सा है, सबसे सस्ता प्लान कौन सा है। तीनों सवालों का जो है वो एक ही सवाल है कि सबसे सस्ता पैकेज, प्लान, recharge कौन सा है। तो चलिए मैं यहाँ पर आपको दोनों प्लान बता दे रहा हूँ, यानी कि जो लोग स्टैंडर्ड डेफिनेशन का जो पैकेज लेते हैं या recharge कराते हैं, मैं उनका भी बता देता हूँ कि उनका सबसे सस्ता पैकेज और recharge कौन सा है। तो जो लोग यहाँ पे हाई डेफिनेशन का भी जो प्लान या पैकेज जो यूज़ करते हैं उनका भी मैं आपको प्राइस बता देता हूँ कि वो कौन सा है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर स्टैंडर्ड डेफिनेशन का पैक आपको बता देता हूँ। तो चलिए चलते हैं उसके लिए मेरी कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने अपना अकाउंट ओपन कर रखा है। अब आपको यहाँ पे मैं dish tv का स्टैंडर्ड डेफिनेशन का जो सबसे सस्ता पैक या recharge है या प्लान है वो मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ से सबसे पहले मैं इसको रिमूव कर देता हूँ, क्योंकि इसके भी रिमूव करने के कारण है, मैं आपको बाद में बताऊँगा इसके लिए। अब यहाँ से अगर हम डिश कॉम्बो पे चलते हैं और यहाँ से चलते हैं एस डी पैक पे, तो एस डी पैक पे आप बजट डिलाइट एच एस एम देख रहे हैं, जो कि एक सौ छः रुपये का जो आपको सामने सबसे पहले शो हो रहा है, जिसके अंदर आपको 195 चैनल्स देखने को मिल रहे हैं। बट ये सबसे सस्ता पैक नहीं है। सबसे सस्ता पैक आपको मैं नीचे की तरफ मिलेगा आपको, जो कि है, मैं आपको दिखाता हूँ, नाइन्टी नाइन रुपीज़ के अंदर। नाइन्टी नाइन रुपीज़ के अंदर आपको दो सौ इक्कीस चैनल मिलेंगे, ठीक है, दो सौ बाईस मतलब एक वन एच डी चैनल मिला के। अब कौन से वो चैनल्स हैं वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर ये सारे चैनल्स आपको देखने को मिल जाएंगे। अब यहाँ पर आप पॉज करके धीरे धीरे आप अपनी वीडियो को पॉज कर करके यहाँ पे सारे चैनल्स की लिस्ट आप चेक कर सकते हैं कि इस पैकेज के अंदर आपको कौन-कौन से चैनल्स आपको मिल रहे हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे इसको धीरे धीरे वीडियो को पॉज कर करके आप यहाँ पे चैनल का पैकेज देख सकते हैं कि आपके जो चैनल्स आप देखना चाहते हैं वो पैकेज चैनल आपके इसके अंदर है या नहीं है, ठीक है। मैं इसलिए बड़ा ही स्लोली यहाँ पे इसको कर रहा हूँ। ये देखिए, अगर आप यहाँ पे नाइन्टी नाइन रुपीज़ के अंदर दो सौ इक्कीस चैनल देख के खुश हो रहे हैं कि ये नाइन्टी नाइन रुपीज़ मेरे को सिर्फ सौ रुपये ही खर्च करने हैं, मेरा मंथली बारह साल का बारह सौ रुपये के अंदर मेरा पैकेज बन जाएगा, तो ऐसा नहीं है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर इसकी कुछ एन सी एफ फ़ी भी लगती है, उसके ऊपर जी एस टी लगता है, तब जाके आपका टोटल पैकेज का प्राइस पता चलता है। तो चलिए वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि उसके बेस के ऊपर आपका dish tv का सबसे सस्ता पैकेज कौन सा है। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको और क्लियर कर देता हूँ कि अगर ये वीडियो आप छः महीने के बाद या एक साल के बाद अगर देख रहे हैं तो शायद ये प्लान या प्राइस ये चेंज हो जाए या इससे सस्ता भी आ सकता है और इससे ज़्यादा महंगा भी हो सकता है। तो इसलिए प्लीज़ मुझे कमेंट करके ये मत बताइएगा कि आपने वीडियो में ये बताया था और आज की डेट में तो ये मेरे को तो ये शो हो रहा है, तो इसलिए कंपेयर मत करना, क्योंकि ये जो पैकेज है ये शायद सस्ता भी हो सकता है आपके टाइम पे जब आप ये वीडियो देख रहे हो या जब आप उस, उस dish tv को यूज़ कर रहे होंगे या उसके बाद महंगा भी हो सकता है। तो ठीक है, तो यहाँ पर चलिए हम बैक टू द टॉपिक पे बात करते हैं। इसे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मेरा करंट पैकेज शो हो गया, यहाँ पे मेरा मॉडिफाई, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ninety nine rupees point twenty eight पैसा का ये पैकेज है। अब आप जब हम इसे प्रोसीड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको उसकी पूरी डिटेल मिलेगी, यानी कि पूरा पैकेज का प्राइस पता चलेगा। तो यहाँ से हम प्रोसीड कर लेते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो चैनल का जो प्राइस है वो नाइन्टी नाइन रुपीज़ ही है, बट जो फ़ी लगी है वो छियासी रुपये लगा है और जीएसटी लगा है अठारह परसेंट के हिसाब से दो सौ उन्नीस रुपये का आपका स्टैंडर्ड डेफिनेशन का सबसे सस्ता पैकेज और सबसे सस्ता recharge या सबसे सस्ता प्लान यहाँ पर आपको ये मिल जाता है। इसी तरीके से अब आपको पता चल चुका है कि डिश टीवी का जो सस्ता पैकेज है, यानी कि स्टैंडर्ड डेफिनेशन का जो पैकेज है वो कितने का है, यानी कि दो सौ उन्नीस रुपये का ये पैकेज आपका बनता है इस टाइम पर, आज की डेट पर। अब आने वाले टाइम पे ये प्लान शायद महंगा भी हो सकता है और सस्ता भी हो सकता है, ये डिपेंडेबल है डिश टीवी के ऊपर पूरा का पूरा। ठीक है, इसी तरीके से हम हाई डेफिनेशन का पैक चेक कर लेते हैं। तो हाई डेफिनेशन के अंदर ये जो बजट पैक आपको शो कर रहा है ज़ीरो रुपीज़ का, तो इसको आपको नहीं देखना है क्योंकि ये सिर्फ आपको एक महीने के लिए ही दिया जाएगा, उसके बाद इसके ऊपर भी चार्ज लगेगा, आपको उसको देना पड़ेगा चार्ज। तो हम इसको नहीं गिनेंगे, हम जो गिनेंगे यहाँ पे budget delight H S M H D pack, यानी यहाँ मैं हाई डेफिनेशन के पैक की बात कर रहा हूँ। जो लोग हाई डेफिनेशन का सबसे सस्ता पैक जानना चाहते थे तो वो है वन थर्टी सिक्स रुपीज़। जैसा कि मैंने पहले आपको कहा, यहाँ पर मैं आपको उसमें चैनल्स भी दिखा देता हूँ कि इसके अंदर कौन कौन से चैनल्स हैं। तो यहाँ हम इसे सेलेक्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पर आप वीडियो को पॉज कर करके देख लेना प्लीज़, क्योंकि मैं यहाँ पर अगर इसे पढ़ने लगूंगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देखते रहना वीडियो को पॉज कर करके, या फिर अगर जो लोग डिश टीवी का यूज़ कर रहे हैं तो वो भी इस तरीके से यहाँ पर अपना अकाउंट में लॉगिन करके उसे चेक कर सकते हैं। और जिन लोगों के पास डिश टीवी का अकाउंट नहीं है वो प्लीज़ वीडियो को पॉज कर करके यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, तो इसे मैं यहाँ से क्लोज़ करता हूँ। अब इसका हम देखते हैं कि इसका कितनी एन सी एफ फी लगती है और कितना हमारा जी एस टी लगता है यहाँ पे। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं, इसे सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ से इसे कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं एक सौ पैंतीस रुपये यहाँ पर इसका टोटल चैनल का जो पैकेज है वो यहाँ पे शो कर रहा है। प्रोसीड पे क्लिक करते हैं और यहाँ पर आपकी डिटेल आ गई है। चैनल प्राइस वही one thirty five one thirty five rupees point ninety three पैसा, एनसीएफ फ़ी लगी है अस्सी रुपये और जीएसटी लगा है दोस्तों अड़तीस रुपये सतासी पैसे का। तो टोटल जो प्राइस पड़ा है वो है हमारा दो सौ चौवन रुपये का। तो दोस्तों ये जो पैकेज है ये है हाई डेफिनेशन का सबसे सस्ता पैकेज आज की डेट का। आने वाले टाइम का जैसे मैंने आपको कहा कि ये सस्ता भी हो सकता है और महंगा भी हो सकता है। तो दोस्तों अब आपको पता चल चुका है कि डिश टीवी के स्टैंडर्ड डेफिनेशन का सबसे सस्ता पैकेज कौन सा है और हाई डेफिनेशन का डिश टीवी का सबसे सस्ता पैकेज कौन सा है। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।